Press the bell icon on the YouTube app and never
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है India is Bharat पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए बहुत इंटरेस्टिंग और एक बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे pakistan के मशहूर पत्रकार Sohaib Chaudhary को, जिनको Bharat में बहुत ज्यादा पसंद किया जाता है और उनके स्पेशल गेस्ट होंगी Bharat की बेटी हिंदुस्तानी शेरनी और सुप्रीम कोर्ट की दबंग वकील Nazia Ilahi Khan जी, जो कि अपने दमदार और बेबाक अंदाज के लिए जानी जाती हैं। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा और बहुत मजा आएगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए इंटरेस्टिंग, नॉलेजेबल और मजेदार वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय Bharat.
मतलब अपना एक स्टांस रखना चाहूंगा, क्योंकि बहुत दिनों बाद हम इस तरीके से बात कर रहे हैं। मतलब वैसे तो पब्लिक ओपिनियन डेली बेस पे चलता रहता है, लेकिन ऐसे ऑडियंस के साथ मैं अपनी ओपिनियन या अपनी डिस्कशन सामने ओपनली रख रहा हूँ। एक चीज मैं कहना चाहूंगा कि भाई 10 साल जो India के प्राइम मिनिस्टर रहे हैं नरेंद्र मोदी, pakistan में उन्हें लेके कभी कोई अल्फाज यूज यूज किए गए बिलावल भुट्टो की तरफ साहब की तरफ से, कभी किसी की तरफ से, कभी ये कहा गया मुसलमानों पे बहुत जुल्म हो रहा है बीजेपी की तरफ से, नरेंद्र मोदी की तरफ से, आरएसएस की तरफ से। लेकिन ये चीज चाहे pakistan की गवर्नमेंट हो, चाहे pakistan की पब्लिक हो, चाहे pakistan की मीडिया हो, ये मैं चैलेंज करके बिल्कुल मतलब क्लियरली ये कह रहा हूं, ये चीज हर कोई एक्सेप्ट कर रहा है कि भाई India की डेवलपमेंट में ये 10 साल बहुत ज्यादा अहम थे। India इन 10 सालों में बहुत सी चीजों को अचीव कर चुका है, चाहे वो इकोनॉमी में हो, चाहे वो अपना आईटी में हो, चाहे वो टेक्नोलॉजी में हो, या फिर इंटरनेशनल अफेयर्स में हो। हमने रशिया के मामले में देखा, हमने यूएस के मामले में देखा, हमने ईरान के मामले में देखा, बहुत सी ऐसी चीजें जो हमारा मीडिया, वो मीडिया जो ओपनली मतलब सबको पता है कि भाई India के अगेंस्ट या India के हवाले से कुछ पॉजिटिव चलाना बहुत मुश्किल या इम्पॉसिबल रहता है, वो ये चीज एक्सेप्ट करता नजर आ रहा है। अब आप लोग वहां पे बैठे हैं, डेफिनेटली आप मुझसे ज्यादा बेहतर जानते होंगे कौन सा प्राइम मिनिस्टर आपके लिए बेहतर है। हमें जो यहाँ पे बैठ के नजर आ रहा है कि इस 10 सालों में बहुत सी चीजें हमने देखी हैं जो हमारे मीडिया हमें बता रहा है कि भाई आप लोग आगे गए, डेवलपमेंट की तरफ गए। नाज़िया जी, खैर ये तो वो है जो हुआ सो हुआ, आगे क्या करने वाले हैं? मतलब दो तीन ऐसे दावे या दो तीन ऐसी स्टेटमेंट हैं जो मेरे ख्याल से थोड़ी मुश्किल पॉसिबल हो सकती हैं, लेकिन मुश्किल के तीसरी बड़ी इकॉनमी, क्या ये पॉसिबल है?
पॉसिबल तो 2014 में ये भी नहीं लगा था पूरी दुनिया को कि हम फिफ्थ पोजीशन पर इकोनॉमी में चले जाएंगे और डिफेंस पे चौथे पोजीशन पर चले जाएंगे और जी ट्वेंटी हम होस्ट करेंगे, ये भी लोगों को नहीं पता था।
हाँ। हाँ।
आईमैक कॉरिडोर हमारे साथ साइन होगा हमारे देश के साथ, ये भी लोग, लोगों ने 2013 में 2014 में भी बिलीव नहीं किया था, पर बिलीव करना पड़ा, जब हो गया तो करना पड़ा। लोगों ने ये भी बिलीव नहीं किया था कि कश्मीर में जिन हाथों में पत्थर था, जिन जिन जुबान पर गालियां थी, उस हाथ में कलम और जुबान पर Bharat माता की जय आ, आ जाएगा, ये भी नहीं किसी ने यकीन किया था, किसी ने बिलीव नहीं किया था, पर हुआ, डेफिनेटली हुआ।
हाँ।
Bharat आने वाले पांच साल में हमारा केंद्र, हमारे प्रधानमंत्री, हमारे फॉरेन मिनिस्टर अजित डोभाल जी क्या करेंगे वो भी मैं आपको बताती हूँ। हम क्या करेंगे, जो हम लोग हैं, जो हम कार्यकर्ता हैं, हम लोग क्या करेंगे वो भी मैं आपको बताती हूँ। और मात्र मैं कंटिन्यू आपसे सिर्फ तीन मिनट मांगूंगी और तीन मिनट में मैं आपको क्लियरली बताऊंगी कि Bharat के प्रधानमंत्री देश के प्रति क्या करना चाहते हैं आने वाले पांच साल में और हम लोग क्या करना चाहते हैं for the betterment of Bharat. Bharat next five year, Bharat best infrastructure, Bharat best Indian railway system, Bharat bullet Vande train enhance करेंगे, Bharat सोलर पावर पूरे Bharat में, Bharat सेमीकंडक्टर हाइड्रोजन मिशन जो अपकमिंग है हमारा, Bharat बेस्ट वाटरवेज, किसी को दिक्कत आज भी नहीं हो रही है दस सालों में पानी का और आने वाले वक्त में भी नहीं होगी। Bharat गगन गगनयान, स्थिर समृद्ध सशक्त Bharat, Bharat best defence expert and export, Bharat युवाओं की शक्ति, Bharat best space sector, Bharat best solar power, Bharat best EV EV manufacturing. ये है वो वो कार्य जो मोदी जी करेंगे। अब जैसे ही हमारा कंपेनिंग खत्म हुआ था वैसे ही बहुत हाई ववेला विपक्षियों ने मचाया कि मोदी जी क्यों चले गए स्वामी विवेकानंद जी के प्रार्थना में और वो मौन व्रत में क्यों बैठ गए, वो रॉक माउंटेन क्यों चले गए। अरे जहां एक तरफ विपक्षी दल के राहुल बाबा और कई ऐसे नेता जो विपक्षी दल के बैंकॉक की टिकट करवा रहे थे, वहीं पर हमारे Bharat के प्रधानमंत्री मोदी जी रॉक माउंटेन स्वामी विवेकानंद जी के पास चले गए और कन्याकुमारी जाकर के वो बैठे एक बहुत बड़े साधना में और पूजा में और भक्ति में। और याद रहे कि एक बहुत बड़ा ड्रीम हमारे Bharat के प्रधानमंत्री का का था सागरमाला, श्रीलंका और Bharat की कनेक्टिविटी को स्ट्रॉन्ग करना और बहुत नॉर्मलाइज करना, और वहां से उन्होंने उसका शुरुआत कर दिया।
बिल्कुल।
मतलब आप समझ रहे हो, तीस तारीख को, तीस मई को वो वो बंगाल में मेगा रोड शो कर रहे थे, मेगा रोड शो। हम सामने में खड़े थे पश्चिम बंगाल में, हम वहां पर as a as a worker, as a कार्यकर्ता, एज अ वॉलंटियर हम खड़े हुए थे। और उसके बाद फिर इकतीस तारीख को हमने देखा कि हमारे Bharat के प्रधानमंत्री सागरमाला प्रोजेक्ट को भी मद्देनजर रखते हुए वो स्वामी विवेकानंद जी के आश्रम में जाकर के, रॉक माउंटेन में जाकर के बैठ गए और वहां पर पूजा आराधना भी किया और एक सागरमाला प्रोजेक्ट का उन्होंने नींव भी रख दिया।
समझ में आई आपको बात?
ठीक है,
तो हम वो बहुत दूर तक सोचते हैं, जहां पर हम सोच भी नहीं सकते हैं या राहुल बाबा सोचने की हिम्मत भी नहीं कर सकते, वो उतने वो उसको पहले सोच लेते हैं। अब आती है कि हम कार्यकर्ता, हम हम जो काम कर रहे हैं जमीनी स्तर पर, हमारा क्या क्या काम होगा।
ठीक हो गया।
हमारा काम होगा पॉपुलेशन कंट्रोल बिल के लिए आवाज उठाना। मैं नहीं, मैं इस बात से बिल्कुल अग्री करूंगी कि सारे धर्म पहले पॉपुलेशन बढ़ा रहे थे, लेकिन रिफॉर्मेशन सारे धर्मों में आया पर मुसलमानों में नहीं आया। तो एक पॉपुलेशन कंट्रोल बिल आना चाहिए जिसकी वजह से अगर आबादी अंडर कंट्रोल होगी तो सुविधाएं और एम्प्लॉयमेंट सबके घर घर तक पहुंच पाएगा। यूसीसी का इम्प्लीमेंट Bharat में, पूरे Bharat में करवाएंगे। मदरसा को तोड़कर सबको स्कूल बनाएंगे, मजारों को तोड़कर सब पर यूनिवर्सिटी, लाइब्रेरी और एजुकेशनल सेंटर खुलवाएंगे। नमाज सड़क, बाजार, शॉपिंग मॉल, समुंदर, तालाब, नदी, जहां जहां पर पढ़ते थे लोग उसको बंद करवाएंगे। मस्जिद के मस्जिदें क्योंकि तीन लाख से ज्यादा है हमारे पास, उसमें जाकर नमाज पढ़ो। मुस्लिम औरतें भी मस्जिद जाकर के नमाज पढ़ सके और किसी के बिना परमिशन के, इस इक्वालिटी को हम दिलवाएंगे मुस्लिम औरतों को। औरंगजेब और बाबर ने जो Bharat में चालीस हजार मंदिरें तोड़ी थी वो वापस लेंगे हम हम जितने भी भारतवासी हैं। इस्लामिक या शरिया कानून को बंद करवाएंगे क्योंकि Bharat is a संवैधानिक कंट्री, Bharat कोई इस्लामिक कंट्री नहीं है। वक्फ बोर्ड के, के पास दो लाख करोड़ से ऊपर की संपत्ति है, उसका डेटा निकलवाएंगे और उस दो लाख करोड़ की संपत्ति को मुसलमानों पे उन्होंने कितना इन्वेस्ट किया है उसका भी डेटा निकलवाएंगे। और अगर ये दो लाख करोड़ की संपत्ति मुसलमानों के हित में काम नहीं आई है तो वक्फ बोर्ड पर ताला लगवाएंगे। देवबंद और दारुल उलूम जो फतवा जारी करता है और बड़े ही अश्लील फतवाओं को जारी करता है, हम उसको बंद करवाएंगे। ओवैसी ने मोहम्मद बिन अब्दुल्ला मस्जिद को मस्जिद जरारा का नाम दिया था इलेक्शन के इलेक्शन की कंपेनिंग के दौरान। जिस जो मस्जिद जरारा जो होता है वो मुनाफिकों का मुनाफिकों ने बनाया था अरब में, ये उन्होंने मोहम्मद बिन अब्दुल्ला मस्जिद को वो नाम दे दिया। तो जिस हिसाब से ओवैसी ने, असदुद्दीन ओवैसी ने प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके अब्बू जान अब्दुल्ला साहब का जिस हिसाब से बेइज्जती किया है, हम उनको जेल भेजवाएंगे। ओवैसी के भांजे अराफात ने हैदराबाद की कैंडिडेट माधवी लता को सरे बाजार मां बहन की गालियां दी, एफआईआर होकर रखा हुआ है, हम उसको जेल भेजवाएंगे। ओवैसी के प्रवक्ता जो दिल्ली में रहते हैं, उन्होंने अपने ट्विटर एक्स पर, हाजी साहब है, उन्होंने अपने ट्विटर एक्स पर लिखा था कि मैं पांच मैं नाजिया इलाही खान पांच छह लाख रुपए लेकर के आरएसएस के नेता मंत्रियों का बिस्तर गर्म करती हूँ, अपना कपड़ा खोलती हूँ, तो मैं उनको जेल भेजवाऊंगी। सीएए इंप्लीमेंट हो गया है Bharat में, एनआरसी इंप्लीमेंट करवाएंगे।
तो ये हम करवाएंगे।
दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह Sohaib Chaudhary के सवाल और Nazia Elahi Khan जी के दिए गए बेबाक अंदाज से जवाब आपको काफी पसंद आए होंगे और इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा, जहां पे Bharat की बेटी Nazia Elahi Khan जी ने ना सिर्फ चुनावों की बात की बल्कि प्रधानमंत्री मोदी से लेके हमने देखा अपोजिशन की बात भी की। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको काफी पसंद आएगी। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम अपने से इंटरेस्टिंग, मजेदार और जबरदस्त वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय Bharat.